सो यहाँ पे हम लोग देखेंगे duplicate rows को कैसे डिलीट करना है कोई भी टेबल से। तो उसके लिए हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं। सो सपोज हमारे पास एक टेबल है डुप्लीकेट, तो अब हम लोग देखते हैं डुप्लीकेट टेबल में है क्या। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं हमारे पास दो रो है, एग्जैक्टली रो नंबर टू और रो नंबर फाइव, जहाँ पे सारे कॉलम्स के वैल्यू मैच कर रहे हैं एक्सेप्ट Employee आईडी। सो आप देख सकते हो first name, last name, salary, email I D, manager I D, date of joining सब कुछ सेम है, लेकिन Employee आईडी सेम नहीं है। तो Employee आईडी सेम क्यों नहीं है? क्योंकि Employee आईडी प्राइमरी की है और प्राइमरी की डुप्लीकेट नहीं हो सकता। तो यहाँ पे एक Employee का डिटेल्स एंट्री करते टाइम गलती से duplicate रिकॉर्ड एंट्री हो गया है। तो अब हमारा रिक्वायरमेंट क्या है, जितने भी duplicate records हैं उन्हें हमें डिलीट करना है। इसे सॉल्व करने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे self join. तो self join क्या होता है, कोई भी टेबल को अगर उसी सेम टेबल के साथ ज्वाइन किया जाए उसे बोला जाता है self join. तो यहाँ पे ज्वाइन करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, डुप्लीकेट टेबल को हम लोग एलियस नेम दे देते हैं डी वन और ज्वाइन करेंगे सेम डुप्लीकेट टेबल के साथ जिसका नाम देते हैं डी टू। तो किस पे ज्वाइन करेंगे वो अब मेन चीज़ है। तो किस पे ज्वाइन करेंगे तो हम लोग देख सकते हैं कौन से कौन से कॉलम हमारे एग्जैक्टली मैच कर रहे हैं। तो जो भी कॉलम हमारे एग्जैक्टली मैच कर रहे हैं तो वो सारे कॉलम्स को हमें ज्वाइन करना है। कैसे? On D one dot first name is equal to D two dot first name and D one dot last name is equal to D two dot last name and D one dot salary is equal to D two dot salary. फिर क्या आता है हमारा ईमेल आईडी, तो D one dot email I D is equal to D two dot email I D. फिर हमें क्या करना है, और दो कॉलम हमारे बच गए, वो है D one dot manager I D is equal to D two dot manager I D, D one dot date of joining is equal to D two dot date of joining. अब हमें क्या करना है, ये सारे कॉलम हमारे एग्जैक्टली मैच हो रहे हैं, इसीलिए हम लोग सारे को इक्वल टू ऑपरेटर के साथ हम लोग ज्वाइन कर रहे हैं। अब हम लोग देखते हैं जो दो रो में डिफरेंस क्या है। तो दो रो में ये डिफरेंस है कि Employee आईडी हमारा सेम नहीं है। तो अगर सेम नहीं है उसका मतलब क्या है, कोई एक Employee आईडी दूसरे Employee आईडी से ग्रेटर देन है। यहाँ पे अगर हम लोग एग्जाम्पल देखें, employee I D six is greater than employee I D two, तो उसी कंडीशन पे हम लोग हमारा दूसरा कंडीशन हम लोग डाल सकते हैं यहाँ पे, and D one dot E M P I D is greater than D two dot E M P I D. तो ये जब हम लोग एग्जीक्यूट करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा D one dot employee I D क्या है, सिक्स। वही सेम क्वेरी में हमें मिल रहा है D two dot employee I D. तो हमें क्या चाहिए, अगर हमें बोला जाए जो रिसेंट एंट्री है उसे डिलीट करने के लिए, तो हमें क्या सिलेक्ट करना है, select D one dot E M P I D.
वहीं पे अगर बोला जाए रिसेंट रिकॉर्ड हमारा सही है और पुराना वाला रिकॉर्ड हमें डिलीट करना है, तो यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, D two dot employee I D. अब सपोज हम लोग कंसिडर करते हैं हमें रिसेंट वाला डिलीट करना है, तो यहाँ पे हम लोग सिलेक्ट कर सकते हैं D one dot employee I D और इससे हमें डिलीट करना है, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, डिलीट फ्रॉम टेबल का name where employee I D is equal to, तो ये Employee आईडी सिक्स हमें डिलीट करना है और सिक्स हमें कहाँ से मिल रहा है, ये वाले क्वेरी से, तो इस क्वेरी को हम लोग पैरेंथेसिस के अंदर रख देते हैं। तो इसे एग्जीक्यूट करके देखते हैं, वन रो is deleted. तो यहाँ पे एक चीज़ आप देखना, यहाँ पे हमारा एक ही रो था, इसीलिए हम लोग ने इक्वल टू ऑपरेटर के साथ इसे कर लिया। लेकिन वहाँ पे अगर मोर देन वन रो हो तो यहाँ पे इक्वल टू ऑपरेटर काम नहीं करेगा, यहाँ पे हमें लिखना पड़ेगा इन। तो ये हो गया हमारा क्वेरी जिससे हम लोग डुप्लीकेट रिकॉर्ड सिलेक्ट कर सकते हैं और हमारे रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम लोग उसे डिलीट कर सकते हैं। अब अगर हमें बोला जाए कि हमारा सिर्फ फर्स्ट नेम और लास्ट नेम जिसका सेम है वो निकालो, तो वो हम लोग कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे जो ज्वाइन कर रहा है वहाँ पे सिर्फ फर्स्ट नेम और लास्ट नेम रख सकते हैं और बाकी जितने कॉलम के नाम हम लोग ने लिखा है वो सारे हम लोग डिलीट कर सकते हैं। तो अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।